सो हाय गाइस, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पास पेज स्टोरीज बारे। दोस्तों तो फाइनली क्रोएशिया ने ज्वाइन कर लिया है schengen को, 1 जनवरी 2023 से ये लागू हो जाएगा। तो दोस्तों क्या चेंजेस होने वाले हैं और क्या गुड न्यूज़ हम इंडियंस के लिए निकलने वाली है, आपको बनना है वीडियो में एंड तक, इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो गाइस स्वागत करते हैं आप सभी लोगों का आज की इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो काफ़ी देरी से आ रही है, उसके लिए क्षमा चाहेंगे। दोस्तों अगर बात करें हम क्रोएशिया, बुल्गारिया और रोमानिया, तीन कंट्रीज़ का नाम आ रहा था आज से अगर हम 15-20 दिन 25 दिन पहले बात करें कि ये तीनों कंट्रीज़ schengen को ज्वाइन करने वाली हैं, लेकिन बुल्गारिया और रोमानिया किन्हीं कारणों की वजह से, उसके बारे में हम बात करेंगे, किन्हीं कारणों की वजह से schengen एरिया को ज्वाइन नहीं कर पाई और क्रोएशिया बन जाता है 27वां देश जो ज्वाइन करता है schengen बॉर्डर फ्री जोन को। तो दोस्तों यहाँ क्या-क्या चेंजेस आ जाएंगे क्रोएशिया में और क्या चेंजेस आएंगे हम इंडियंस के लिए एज ए ट्रैवलर या as a worker, work permit के बारे में, जॉब्स के बारे में बात करें तो काफ़ी सारे चेंजेस भी हमें देखने को यहाँ मिलेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्रोएशिया एज अ कंट्री में क्या चेंज आने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करें तो वहाँ की जो करेंसी है वो चेंज होने वाली है। करंटली वहाँ की जो करेंसी है वो है क्रोशियन कुना, और हम बात करें वो जो करेंसी भी कन्वर्ट होकर जाएगी यूरो। तो दोस्तों कितनी बड़ी बात है, एक कंट्री में कुना की जगह अब यूरो चलने वाले हैं। अगर हम कन-, करेंसी कन्वर्जन की बात करें तो एक कुना में करीबन ग्यारह से बारह रुपये होते हैं और अब वहाँ यूरो आने वाला है, तो यूरो तो है ही एटी फाइव रुपीज़ से ऊपर। तो आप देखिए ना कितना बड़ा चेंज जो है वहाँ आने वाला है, वहाँ का कन्वर्जन रेट कितना बढ़ जाएगा। सो दोस्तों वहाँ की बैंक्स वगैरह भी प्रोसेस कर रही हैं कि कैसे हम मनीज को ट्रांसफ़र करें, कैसे बैंक डिपॉजिट को ट्रांसफ़र करें और काफ़ी चीज़ें वहाँ बदलने वाली है। तो करेंसी बढ़ जाएगी, वहाँ का लेवल बढ़ जाएगा। इसके अलावा वहाँ की इकनॉमी को भी ग्रोथ अब देखने को मिलेगी क्योंकि क्रोएशिया बन चुका है सत्ताईसवां schengen कंट्री। दूसरा बेनिफिट है बॉर्डर फ्री ट्रैवल। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि जो भी schengen एरिया है वहाँ बॉर्डर फ्री ट्रैवल हम कर सकते हैं एज ए ट्रैवलर। तो अगर आप क्रोएशिया का वीज़ा लेके जाते हैं एज ए ट्रैवलर तो आप और भी 26 देशों में घूम सकते हैं जो कि schengen बॉर्डर फ्री जोन में आते हैं। एकदम बॉर्डर फ्री है, कोई आपको वीज़ा वहाँ नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपका जो है, अ, schengen वीज़ा से ही आपका काम हो जाने वाला है। इसके साथ दोस्तों अगर आप एज ए वर्कर जाते हैं तो वहाँ 5 साल बाद आप जो है पीआर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, आप अदर कंट्री में भी मूव हो सकते हैं। इसका काफ़ी अच्छा बेनिफिट है अगर आप क्रोएशिया एज ए वर्कर जाते हैं तो। गाइस अगर बात करें, अ, क्रोएशिया में तो अभी जो है इंडियंस की डिमांड तो है ही, किन किन सेक्टर्स में है, कौन कौन सी जॉब्स की हाई डिमांड है, उसके ऊपर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। और croatia work permit लेना कितना आसान है या कितना मुश्किल है, उसका क्या प्रोसेस है, उसके लिए भी अलग से वीडियो हम ज़रूर बनाएंगे। लेकिन हाँ, मैं आपको एक हिंट और एक गुड न्यूज़ ज़रूर दे देता हूँ कि इंडियंस की डिमांड वहाँ बढ़ने वाली है क्योंकि उसने ज्वाइन कर लिया है schengen जोन को। अगर कोई भी वर्कर वहाँ जाता है तो वहाँ काम करने के बाद वो वर्कर वो किसी भी schengen कंट्री में, जर्मन हो गया अपना, माल्टा हो गया या कोई भी X Y Z schengen country में मूव हो सकता है, तो एक बड़ा एक्सपोजर वहाँ ओपन हो जाएगा।
दोस्तों अब बात करते हैं कि बुल्गारिया और रोमानिया क्यों फेल हो गए। दोस्तों अगर हम बात करूं बाल्कन रीजन की जो कंट्रीज़ हैं उनके लिए SCHENGEN में आना बहुत मुश्किल होता है। सारे पैमानों पे क्रोएशिया खड़ा उतरा, लेकिन दोस्तों बुल्गारिया और रोमानिया कुछ पॉइंट्स पे यहाँ रह गए। तो एक बाल्कन कंट्री है, बाल्कन रीजन वाली कंट्री, उसके लिए SCHENGEN में आना बहुत मुश्किल यहाँ हो जाता है। लेकिन गाइस फिर भी क्रोएशिया ने SCHENGEN ज्वाइन किया, बुल्गारिया और रोमानिया फिर से अप्लाई करेंगे उसके लिए, लेकिन एज ऑफ नाउ सिर्फ क्रोएशिया ही एलिजिबल है। और ये जो है रूल्स जो है एक जनवरी 2023 से लागू होने वाले हैं। एक जनवरी से क्रोएशिया जो है SCHENGEN को ज्वाइन करने वाला है और ये काफ़ी अच्छी बात है इंडियंस के लिए, क्योंकि काफ़ी जॉब ओपनिंग्स वहाँ हमें देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आज के वीडियो की मैं थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो, आपको हेल्प मिली, उस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें बताइए कि क्या हमें croatia work permit और croatia jobs for indians पे वीडियो बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। हम मिलेंगे आपको किसी ऐसी अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो तक के लिए बाय बाय।